नमस्कार, आपका स्वागत है Jammu Links News में और मैं हूं विशाल शर्मा। इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको बता दें कि Samba अंतर्राष्ट्रीय सीमा से हथियारों की स्मगलिंग जो है वो होते हुए रोकी गई है और इसी दौरान जो है वो बड़ी मात्रा में हथियार जो है BSF ने बरामद किए हैं और इन हथियारों में चार पिस्टल, 8 पिस्टल की मैगजीनें और 232 जिंदा कारतूस शामिल हैं। BSF को ये बड़ी कामयाबी हाथ लगी है कि वेपन स्मगलिंग बिड जो थी पाकिस्तान की तरफ से अक्रॉस द बॉर्डर वो वहां पर की जानी थी, लेकिन इससे पहले कि वो सक्सेसफुल अटेम्प्ट होती BSF ने इस बिड को फॉइल कर दिया और रिकवरी जो है वो यहां से मेडअप की है, जिसमें चार पिस्तौल हैं, आठ उनकी मैगजीनें हैं और 232 जिंदा कारतूस हैं। 232 जिंदा कारतूस का मतलब आप समझिए कि कितनी बड़ी पैमाने पर जो है ये वेपन स्मगलिंग बिड थी और अभी जो है वो इस पर पूरी क्लैरिटी जो है वो नहीं आई है कि क्या इतना ही वेपन जो है वो जो था वो स्मगल हुआ या फिर स्मगल ज़्यादा होना था और बिड को जो है वो इंटरप्ट किया गया। बहुत से इसमें पहलू हो सकते हैं, लेकिन बहुत बड़ी ये खबर है कि Samba अंतर्राष्ट्रीय सीमा से, इंटरनेशनल बॉर्डर से वेपन स्मगलिंग बिड को BSF ने पूरी तरह से विफल किया है और इसमें रिकवरी तक मेडअप हुई है और रिकवरी में चार पिस्टल हैं, आठ मैगजीनें हैं, 232 rounds हैं। तो पाकिस्तान जो है वो लगातार Jammu कश्मीर में जो है वो अशांति फैलाने के प्रयासों में लगा हुआ है और इसी सब के बीच रिट्रीट सेरेमनी के बाद जो है वो ड्रोन से वेपन जो थे वो गिराए गए थे पुलिस स्टेशन सतवारी के अंतर्गत, जिन्हें रात को जो है वो किसी शख्स ने देखा था और फिर रिपोर्ट किया था और उसके बाद जो रिकवरी उस ड्रोन ड्रॉपिंग से हुई थी तो उसमें एक AK-47 rifle थी, मैगजीनें थी, एक स्कूप था, नाइट विजन डिवाइस था और जिंदा कारतूस थे। उसके बाद अब Samba अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर ये वेपन स्मगलिंग बिड जो है ये होती है, इसे BSF फॉइल करती है और इसमें रिकवरीज आप देखिए चार पिस्टल, आठ मैगजीनें और 232 जिंदा कारतूस। तो पाकिस्तान जो है वो पूरी तरह से इस समय इस प्रयास में है कि किसी प्रकार से Jammu कश्मीर में और विशेषकर अब उसका फोकस Jammu संभाग है कि यहाँ पर जो है वो डिस्टर्बेंस क्रिएट की जाए। अगर कश्मीर घाटी की बात करें तो आप जानते ही हैं, एक दिन पहले वहां पर रात को जो है वो किलिंग्स की गई, तीन बैक टू बैक किलिंग्स वहां पर हुई और उसके बाद वहां का माहौल इस समय कैसा है। और Jammu में हमने रिट्रीट सेरेमनी की शुरुआत की बीओपी ऑक्ट्राई पर, सुचेतगढ़ बॉर्डर पर, और पाकिस्तान को ये हजम नहीं हुआ और फिर उसका रिएक्शन जो है वो सीमाओं पर देखने को मिलने लगा, वो ड्रोन से ड्रॉपिंग होने लगी और दोनों ही बार जो है वो ये बिड, ये इसकी कोशिश पाकिस्तान की जो है ये विफल रही है। और इस बार Samba अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर से ये रिकवरी की गई है, इसमें चार पिस्तौल हैं, आठ मैगजीनें हैं, 232 जिंदा कारतूस हैं और ये काफी बड़ी रिकवरी है। और इसमें एक और चीज गौर करने वाली है कि इसमें चार पिस्टल हैं, यानी कि छोटा हथियार जो है वो पाकिस्तान यहाँ पर फेंक रहा है। और दूसरा कि उसके हैंडलर्स जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, स्लीपर सेल्स हैं, ओवरग्राउंड वर्कर हैं या फिर आतंकी हैं। यहाँ Jammu संभाग में, Samba संभाग में इनकी मौजूदगी है, इनके समर्थक हैं, वही आकर इस कंसाइनमेंट को रिसीव करते, लेकिन दोनों ही बार उसमें वो कामयाब नहीं हुए और सुरक्षा बलों को कामयाबी हाथ लगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सक्सेस जो है ये पूरी है। जब तक इनके हैंडलर्स, इनके स्लीपर सेल्स नहीं पकड़े जाते तो ये खतरा, ये संकट इसी प्रकार से बरकरार रहेगा। और दूसरा कि चार पिस्टल जो ड्रॉप किए गए हैं, 232 राउंड है, आठ मैगजीनें हैं, ये बताती हैं कि छोटा हथियार है, यानी कि अनट्रेन्ड और हाइब्रिड आतंकियों का संकट यहाँ पर हो सकता है। ये छोटा वेपन कश्मीर में भी इस्तेमाल में लाया गया है और उससे टारगेट जो है वो इंडिविजुअल्स को किया गया पॉइंट ब्लैंक रेंज से, यानी कि जो अनट्रेन्ड आतंकी हैं वो पॉइंट ब्लैंक रेंज पर जाकर शूट करते हैं। और अब ये छोटा वेपन जो है यहाँ पर ड्रॉप किया जा रहा है, यानी कि छोटे वेपन का इस्तेमाल जो है वो हाइब्रिड आतंकी, अनट्रेन्ड आतंकी जो है वो उनसे करवाने की मंशा है। और शायद कुछ न्यूली रिक्रूट जो होंगे, जो हाइब्रिड होंगे और शायद जिनका पुलिस रिकॉर्ड नहीं होगा वो एक्टिव होंगे और उन्हीं ने ये कंसाइनमेंट्स रिसीव करनी थी और इसीलिए शायद पुलिस जो है, हमारी एजेंसी जो है वो इन तक पहुंच नहीं पा रही। लंबे समय से जो है ये स्थिति साफ है कि यहाँ पर इनके हैंडलर्स, इनके स्लीपर सेल्स मौजूद हैं। एयरपोर्ट पर ड्रोन से हमला होता है, उसके बाद पोस्टर्स जो है वो अशोकनगर में लगते हैं, उसके बाद ड्रोन ड्रॉपिंग जो है वो पीएस सतवारी फ्लाई मंडाल में होती है, उसके बाद Samba में जो है ये इससे पहले भी कंसाइनमेंट ड्रॉप हुई बहुत बार, आज फिर कंसाइनमेंट यहाँ पर जो है वो वेपन स्मगलिंग बीट पकड़ी गई। यानी कि इनके स्लीपर सेल्स, इनके हैंडलर, इनके इनके जो लोग हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन अभी हमारे पास हमारी धरपकड़ से बाहर है, शायद हाइब्रिड आतंकी हैं, लेकिन बहुत जल्द वो भी पकड़े जाएंगे। पर एक बड़ी कामयाबी, एक बड़ी खबर इस समय कि Samba अंतर्राष्ट्रीय सीमा से हथियारों की स्मगलिंग जो थी वो हो रही थी और उसे फॉइल किया गया, उसे नेस्तनाबूद किया गया, उसे विफल किया गया। और इस दौरान चार पिस्तौल, आठ मैगजीनें और 232 जिंदा कारतूस जो हैं वो BSF ने बरामद किए हैं। नमस्कार।